सो हेलो एवरीवन, एक और वीडियो में आपका स्वागत है। आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं IPL के बारे में। अब IPL के बारे में क्या बात करेंगे तो आप वीडियो को एंड तक देखो, काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाला है। तो गाइज अब सैटरडेज और संडेज को उतने ज़्यादा न्यूज़ नहीं आते हैं, वैसे ये भी आज दिन का पहला ही वीडियो है, तो इतने ज़्यादा न्यूज़ सैटरडेज और संडेज को नहीं आते हैं। इसी वजह से गाइज मैंने कुछ और वीडियोज़ जो है, मतलब कुछ और तरह के वीडियोज़ अपलोड करने का सोचा है, तो ये उसी में से एक है। तो अब गाइज अगर न्यूज़ आता है तो मैं ऑब्वियसली उसे पोस्ट तो करूँगा ही, मुझसे अपलोड तो करूँगा ही वीडियो बना करके, तो ऑब्वियस ही बात है। बट न्यूज़ नहीं आता है तो कुछ इस तरह की इंटरेस्टिंग वीडियोस पोस्ट करने की मैं कोशिश करूँगा। सो ये उसी में से एक है, जैसे मैंने कहा। तो अब IPL मैंने यहाँ पे क्यों बताया और IPL से क्या हो सकता है, मतलब stock market से क्या रिलेशन है इसका। तो जहाँ आप ऐसे समझ सकते हो कि IPL बहुत लोग देखते हैं, मतलब बहुत ज़्यादा क्रेज़ है IPL का। और इस बार तो ऐसा है कि टेंथ ट्वेल्थ के शायद बोर्ड्स भी ख़त्म हो चुके हैं, मुझे उतना आइडिया नहीं है वैसे, तो टेंथ ट्वेल्थ के शायद बोर्ड्स भी ख़त्म हो चुके हैं, सीबीएसई और I don't know state boards ख़त्म हो चुके हैं शायद। और उसके बाद नॉर्मल क्लासेस जो है वो भी खत्म, मतलब जो एट नाइन और सेवन इस तरह के जो क्लासेस होते हैं इनके भी ख़त्म हो चुके हैं एग्जाम्स। तो किसी के सेशन स्टार्ट हुए हैं, किसी के नहीं हुए हैं। तो मतलब सबके पास अभी टाइम है, क्योंकि अगर किसी का सेशन स्टार्ट हो चुका है तो उसके पास अभी उतना प्रेशर नहीं होगा पढ़ाई लिखाई करने का, मतलब उतना ज़्यादा उसको पढ़ना नहीं होगा सेशन के स्टार्टिंग में, बाद से वो पढ़ सकता है। तो ये एक चीज़ है। तो इसी वजह से अभी सब कुछ सब कोई खाली है। और टेंथ ट्वेल्थ का तो शायद रिजल्ट अभी तक नहीं निकला है, तो वो भी अभी थोड़ा खाली बैठे हुए होंगे। तो यहाँ पे IPL तो लोग ऐसे भी देखते हैं और अभी के टाइम पे तो और देखेंगे। और IPL जहाँ पे देखते हैं लोग कुछ ना कुछ खर्चा करते हैं। अगर कोई खर्चा करता है तो कोई उस पैसे, मान लो कोई पैसे दे रहा है तो कोई पैसे लेगा, ऑब्वियस सी बात है। तो इसको प्रॉफिट हो रहा होगा एंड इसको सामान मिल रहा होगा, तो इसको जो प्रॉफिट हो रहा है हमें इस तरफ लाना है। तो इसके लिए हमें क्या करना है, हम कोई सामान तो बेच नहीं सकते, तो हम ये कर सकते हैं कि जो सामान बिक रहे हैं IPL में, जो सामान ज़्यादातर बिकते हैं हम उनमें इन्वेस्ट कर सकते हैं। और एक और चीज़, मैं इसमें किसी भी तरह के शॉर्ट टर्म की बात नहीं कर रहा कि हाँ आज आप इन्वेस्ट करो, IPL खत्म होने तक फाइनल मैच के दौरान आपका जो है पैसा वो दस गुना हो जाएगा या फिर आप जो है दस परसेंट कमा लोगे। मैं इनकी भी बात नहीं कर रहा, दस गुने की भी बात नहीं कर रहा, दस परसेंट की भी बात नहीं कर रहा। मैं बात कर रहा हूँ लॉन्ग टर्म के बारे में कि हाँ ऐसे स्टॉक्स जिसको अगर आप long term long term hold करते हो तो बहुत अच्छे हैं और इसका IPL में भी बिजनेस बन सकता है। तो इससे क्या होगा, इनका क्वार्टरली रिजल्ट जो है वो अच्छा आएगा। क्वार्टरली रिजल्ट अच्छा आएगा तो हो सकता है इनके स्टॉक को थोड़ा बूस्टअप मिल जाए। अब इसका मतलब ये नहीं है कि क्वार्टरली रिजल्ट जो है वो अगला क्वार्टर हो सकता है इसके अगले क्वार्टर में या फिर उसके अगले क्वार्टर में, जब तक ये IPL का फाइनल तक जो है वो बिजनेस चलेगा एंड उसके बाद जो है हमें सेल्स में जो है ग्रोथ देखने मिले, सो वो देखा जाएगा। एंड ये मैंने आपको क्लियर कर दिया कि शॉर्ट टर्म के लिए या दो दिन में दस परसेंट इसके लिए ये वीडियो नहीं है, लॉन्ग टर्म के लिए ही है, बट थोड़े अच्छे स्टॉक्स जो परफॉर्म कर सकते हैं IPL के दौरान।
तो आगे बढ़ते हैं, होप आपको समझ में आ रहा होगा। एंड एक और चीज़, कोई रिकमेंडेशन नहीं है, आपको जाना है खुद से स्टडी करना है। जस्ट मैं आपको दिखा रहा हूँ स्टडी पर्पस, एजुकेशनल पर्पस के लिए। अगर आपको अच्छा लगता है कोई भी स्टॉक तो आप उसमें जा कर के research करो और देखो कि क्या उसमें सच में कोई अच्छा सा बिजनेस बन सकता है और क्या हो सकता है, या फिर अगर आपके पास कोई अच्छे स्टॉक है तो उसको भी देखो एंड कमेंट कर सकते हो। तो ये सब चीज़ें आप करो, मेरी तरफ से कोई भी रिकमेंडेशन नहीं है। तो अब स्टार्ट करते हैं वीडियो को, बातें तो काफ़ी सारी हो गई। सबसे पहला आप यहीं पे देख सकते हो, यहाँ पे आप देखो टाटा। तो ऑब्वियसली टाटा से तो मतलब बहुत फ़ायदा होने वाला है, क्योंकि अब तो हम कहते हैं टाटा IPL, पहले हम कहते थे शायद वीवो IPL ऐसे करके कुछ, फिर याद नहीं है मुझे। तो जो भी हो, अभी टाटा IPL है तो टाटा को तो फ़ायदा होने ही वाला है, क्योंकि मतलब प्रमोशन तो बहुत खतरनाक हो रहा है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो टाटा मोटर्स, और यहाँ पे टाटा मोटर्स ये एक स्टॉक हो गया, आप इसको भी प्रेफर कर सकते हो लॉन्ग टर्म के लिए, तो काफ़ी अच्छा है मेरे हिसाब से। तो अब इसने कैसे, मतलब ये कैसे बिजनेस बना सकता है, तो ऑब्वियसली सबसे पहला तो स्पॉन्सर है, सेकेंडली इसका कार जो है वो भी यहाँ पे जो है आपको पता होगा एक कार होती है जिसको कि बार बार कैमराज ऐसे करके दिखाने लगते हैं कि मतलब मैच के दौरान दो तीन से चार बार तो दिखाया जाता है, हर इनिंग में दो तीन बार तो दिखाया जाता है। तो लोगों का अटेंशन भी उधर जाता है कि हाँ ये कार है और ये ईवी है, तो इससे क्या हो रहा है, ईवी को भी प्रमोशन मिल रही है, प्लस यहाँ पे जो टियागो ईवी है इसका भी सेल बढ़ जाएगा, क्योंकि कार ऑब्वियसली ये लगा हुआ रहेगा तो लोग देखेंगे इसको, हो सकता है लोगों को ये पसंद आ जाए तो इसका सेल्स भी इंक्रीज हो सकता है। तो इस तरह से टाटा को फ़ायदा हो सकता है एंड उसका सेल्स इंक्रीज होगा तो ऑब्वियसली प्रॉफिट भी इंक्रीज होगा ही। अगले स्टॉक की तरफ बढ़ते हैं, आप ऊपर देख सकते हो काफ़ी सारे हैं, तो जल्दी जल्दी कवर करना है, तो एक एक मिनट देंगे हर स्टॉक को, तो तभी यहाँ पे दस मिनट लगने वाले हैं। तो आगे चलते हैं, यहाँ पे देखो पेटीएम वन नाइन्टी सेवन आपको पता होगा। तो पेटीएम जो है यहाँ पे पेटीएम में क्या होने वाला है, तो सबसे पहला पेटीएम स्पॉन्सर है। देन यहाँ पे आपको पता होगा इस तरह से हॉल्स होते हैं, थिएटर्स होते हैं जिनमें मैच दिखाए जाते हैं, क्योंकि बहुत लोग स्टेडियम में नहीं जाते तो वहाँ जा करके थोड़ा जो है मैच को एंजॉय करते हैं, और यहाँ से टिकट बुकिंग होगी और यहाँ पे जो है ऑब्वियसली मतलब और भी चीज़ें होगी, तो इसी वजह से साथ में स्पॉन्सर्स हैं तो प्रमोशन होगा, तो इसी वजह से यहाँ पे भी आप इसको देख सकते हो। मेरे हिसाब से लॉन्ग टर्म के लिए मैं इसको न्यूट्रल ही रखूँगा, मतलब ऐसा कुछ नहीं है कि लॉन्ग टर्म के लिए आप ऐसे, अगर आपको पसंद है आप बिल्कुल जाओ, एंड टाटा में तो लॉन्ग टर्म के लिए आप जा ही सकते हो। एंड उसके आगे बढ़ते हैं और यहाँ पे चलते हैं सीएट में। तो CEAT tyre strategic time out, ये तो सबको पता ही है, टाइम आउट के नाम पे तो यही होता है। CEAT tyre strategic time out sponsors है तो इनका भी कुछ हो सकता है, तो स्पॉन्सर से आप इसको भी देख सकते हो। मैं इसको भी न्यूट्रल ही रखना चाहूँगा लॉन्ग टर्म पर्सपेक्ट से, अगर आपको सही लगता है आप जाओ, मेरे हिसाब से न्यूट्रल है। एंड एक और चीज़, मैं तीन तरह से जो है इसको जज करूँगा। पहला येस, या तो लॉन्ग टर्म बोलूँगा हाँ आप इसमें लॉन्ग टर्म जा सकते हो। दूसरा न्यूट्रल, मतलब आपकी मर्जी, एंड तीसरा नो। अब यहाँ पे नो का मतलब ये नहीं है कि आप मत जाओ।
ये टिक का मतलब है कि इसमें रिस्क कम है थोड़ा सा, इसमें रिस्क इसके कंपैरिजन में ज़्यादा है एंड इसमें रिस्क बहुत ज़्यादा है। तो इसलिए अगर मैं नो बोल रहा हूँ तो ऐसा नहीं है कि वो कल को ये नीचे जाने लगेगा, इतना ख़राब स्टॉक है। ख़राब मैं नहीं कह रहा, मैं कह रहा हूँ कि इसमें जो है अभी बहुत ज़्यादा रिस्क है। अगर आपको जाना है तो आप जाओ, बट बहुत ज़्यादा रिस्क आप ले रहे हो, ये आपको पता होना चाहिए। क्योंकि एक बात तो ये भी है कि रिस्क है तो पैसा तो बनेंगे ही रिस्क से ही। तो इसीलिए आपको जो जो सही लगता है, मैंने आपको बता दिया वो चीज़ कि अगर मैं कह रहा हूँ येस तो इसका मतलब कम रिस्क है, एंड अगर मैं कह रहा हूँ नो इसका मतलब ज़्यादा रिस्क है। ओके, तो इसमें मैं न्यूट्रल ले रहा हूँ, मतलब उतनी भी आ, मतलब रिस्क कम है थोड़ा सा, उतना ज़्यादा रिस्क नहीं है, बट ठीक है। उसके बाद आर आई एल, अब रिलायंस, अब मैं तो सबसे पहले इसमें येस लिखना चाहूँगा, लॉन्ग टर्म के लिए अच्छा ही है। एंड रिलायंस का क्या बिजनेस हो सकता है, तो यहाँ पे सबसे पहली चीज़ जियो सिनेमा आपको पता होगा, उसमें जो ये स्ट्रीम होता है और बहुत लोग मोबाइल्स में ही देखते हैं, तो जियो सिनेमा पे स्ट्रीम होगा तो इसलिए लोग वहाँ पे देखेंगे। एंड उसके साथ ही यहाँ पे एक और चीज़ ये होगी कि लोग मोबाइल पे देखेंगे तो अब उन्हें नेट लगेगा, इंटरनेट लगेगा। अब बहुत लोगों के घर में हॉटस्पॉट होगा तो वो रिचार्ज कराएंगे, सॉरी हॉटस्पॉट नहीं, वो वाईफाई जो फाइबर होता है रिचार्ज कराएंगे। उसके बाद बहुत लोग मोबाइल रिचार्जेस कराएंगे, डाटा एडॉन्स कराएंगे, या फिर रिचार्ज का जो वैल्यू होता है, मतलब जो अट्ठाईस दिन का जो होता है रिचार्ज, उसको इंक्रीज़ करेंगे, उसमें जो डेढ़ जी बी मिलता है उसको दो कर लेंगे, तीन कर लेंगे, एंड ये सब चीज़ें होंगी। तो इसी वजह से इनको फ़ायदा होने वाला है दो तरीके से। उसके बाद यहाँ पे अगला आता है एयरटेल, तो ये भी वही बिजनेस में आपको पता होगा, इसको भी एयरटेल के सिम को फ़ायदा होने वाला है, रिचार्जेस का ये बढ़ेगा, रेट बढ़ेगा तो, और लोग ज़्यादा रिचार्ज कराएंगे तो। उसके बाद बात करते हैं इसके इसके बारे में, मैंने इसमें वो बात नहीं करा, इसको तो मैंने बोल दिया स्टार्टिंग में कि हाँ लॉन्ग टर्म के लिए सही है। ये भी लॉन्ग टर्म के लिए सही है, बट मैं इसे लॉन्ग टर्म के लिए मैं येस नहीं कहूँगा, मैं लॉन्ग टर्म के लिए सही कहूँगा, बट आप देख लेना मैं न्यूट्रल हूँ, बट हाँ ये लॉन्ग टर्म के लिए अच्छा है क्योंकि बहुत ज़्यादा धीरे ये ग्रो करता है, उतना ज़्यादा स्पीड में ये ऊपर नहीं जाता है, तो इसलिए मुझे ये उतना पसंद नहीं आता है। तो उसके बाद यहाँ पे रेस्टोरेंट ब्रांड्स, ये क्या है, तो अब गाइस बहुत लोग, जैसे मैंने कहा, लोग घरों पे देखते हैं या फिर सिनेमा हॉल्स में देखते हैं, तो वो ऑब्वियसली खाना ऑर्डर करते हैं। अब घरों पे देखते हैं तो खाना ऑर्डर करते हैं, या रेस्टोरेंट्स में या फिर स्टेडियम में भी देखते हैं तो वहाँ पे खाना खाते खाते एंजॉय करते करते देखते हैं। तो यहाँ पे इसी वजह से अब खाना ऑर्डर होगा तो रेस्टोरेंट से ही ऑर्डर होगा, या तो कोई मतलब आउटलेट टाइप से जो भी है। तो यहाँ पे ये रेस्टोरेंट ब्रांड्स एशिया, ये क्या चीज़ है, तो ये है बर्गर किंग। आपको पता होगा बर्गर किंग कंपनी के बारे में, तो ये वही है, तो लोग बर्गर किंग से ऑर्डर करते हैं ये। एंड उसके बाद अगर मैं इसकी बात करूँ तो मैं इसे नो ही कहूँगा क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा रिस्क है। अगर आप इसका मार्केट कैप देखोगे तो काफ़ी कम है, यहाँ पे लिखा हुआ होगा कहीं पे पता नहीं, बट यहाँ पे मैं देख लेता हूँ थोड़ा नीचे, यहाँ पे देख सकते हो 4300 करोड़ का मार्केट कैप है, मतलब स्मॉल कैप है। तो इसी वजह से आप देख लेना, आपको अगर मतलब रिस्की है, मेरे हिसाब मेरे हिसाब से तो बहुत रिस्की है। उसके बाद बारबेक्यू नेशन हॉस्पिटैलिटी, इसका भी मार्केट कैप आप देख सकते हो यहाँ पे तेईस सौ करोड़ का मार्केट कैप है, उससे आधा है। तो ये भी बहुत ज़्यादा रिस्की है, तो मैं इसे भी नो ही कहूँगा, आप इसे देख लेना बारबेक्यू नेशन। वैसे बारबेक्यू नेशन फेमस है, बट अभी जो है बहुत रिस्की हो सकता है क्योंकि स्मॉल कैप है, तो आप देख लेना। उसके बाद यहाँ पे दिव्यानी फूड, तो यहाँ पे पिज़्ज़ा हट और जो I think K F C, Pizza Hut, then Taco Bell, ये सब ये है, तो इसका भी आप मार्केट कैप देख सकते हो। इसका कंपेरेटिवली ज़्यादा है, अठारह हज़ार करोड़ के आसपास, तो हाँ मिड कैप टाइप आप इसे कह सकते हो। तो ये भी मैं कहूँगा रिस्की है, तो मैं इसे नो ही कहूँगा, आप देख लेना, मतलब रिस्की है ये भी, मिड कैप होने से क्या हुआ, रिस्की तो है। उसके बाद यहाँ पे सैफायर फूड, तो ये भी वही मैं पिज़्ज़ा हट, टाको बेल, यही सब, तो आप इसका भी देख लेना, ये भी थोड़ा सा अच्छे कंडीशन पे ही होगा। मार्केट कैप इसका कहाँ पे है, सो यहाँ पे देख सकते हो, इसका मार्केट कैप नहीं दिया हुआ है, जो भी है तो आप देख लेना, इसका भी मार्केट कैप वैसा ही कुछ है, मतलब आई थिंक मैं ओके सो यहाँ पे दिया हुआ है सात हज़ार सात सौ के आसपास, तो ये एक चीज़ हो गई, तो ये भी रिस्की है, तो मेरे हिसाब से ये भी नो ही है। एंड उसके बाद जुबिलेंट फूड्स मतलब डोमिनोज, तो अब डोमिनोज तो मैं तो इसे यस कहूँगा, सबसे पहले तो मैं इसे लिख देता हूँ लॉन्ग टर्म के लिए मैं इसे यस कहूँगा। एंड डोमिनोज उतनी बड़ी नहीं है, सत्ताईस हज़ार करोड़ की होगी आई थिंक, उतना ही था, सत्ताईस हज़ार करोड़ कहाँ पे लिखा हुआ है, कहाँ पे लिखा हुआ है, ओके सो यहाँ पे देख सकते हो अट्ठाईस हज़ार करोड़ का जो है इसका मार्केट कैप है, तो ये भी मिड कैप है, बट हाँ ये बहुत स्टेबल है एंड मुझे काफ़ी अच्छा लगता है ये, तो आप देख लेना। उसके बाद ये तो हो गई डोमिनोज। अब उसके बाद ये वेस्ट लाइफ फूड वर्ल्ड, ये भी मैं हाँ ही कहूँगा, इस इसका मार्केट कैप थोड़ा कम है, आ, मुझे याद नहीं है, ओके सो यहाँ पे ग्यारह हज़ार है, तो कंपनी छोटी है बट मेरे हिसाब से आप इसमें लॉन्ग टर्म के लिए जा सकते हो। कंपनी वैसे अच्छी है, छोटी कंपनी है बट अच्छी कंपनी है, तो आप जा सकते हो। हाँ रिस्क थोड़ा ज़्यादा है बट हाँ मेरे हिसाब से अच्छी कंपनी है। उसके बाद ये जो हो गया ये मैकडोनल्ड्स का है, ये मैंने भूल गया मैं बताना, ये मैकडोनल्ड्स का है, तो ये मैकडोनल्ड्स का है, देन ये डोमिनोज का है, मैंने सब कुछ बता दिया है। ओके सो अब आगे बढ़ते हैं। Varun beverages, Varun beverages मतलब क्या, पेप्सी। अब लोग खाते हैं तो ऑब्वियसली कोल्ड ड्रिंक्स और ये सब तो पीते ही है। अब कोल्ड ड्रिंक्स में तो पेप्सी और थम्स अप ये सब लोग पीते ही है, कोक। देन यहाँ पे आप देख सकते हो ये पेप्सी का है Varun beverages. तो Varun beverages भी काफ़ी अच्छी कंपनी है, इसका मार्केट कैप अगर मैं आपको बताऊँ यहाँ पे मिल जाएगा, मिलेगा क्या? सो, यहाँ पे इसका मार्केट कैप मुझे नहीं दिख रहा, अगर आपको स्क्रीन पे दिख रहा हो कहीं पे। ओके सो यहाँ पे एटी एट थाउजेंड करोड़ का ये लार्ज कैप कंपनी है, तो ये भी काफ़ी अच्छी कंपनी है। एंड अगर आप देखोगे, मैं आपको एक चीज़ दिखाता हूँ, इसने एक साल में काफ़ी रिटर्न्स दिए हुए हैं। यहाँ पे देख सकते हो ये जो एक साल का है एंड यहाँ से देख सकते हो 600 से डायरेक्ट यहाँ पहुँच गया है, तो बहुत रिटर्न्स दिए हैं। तो मैंने जस्ट बता दिया, आप देख लो, आप ऑल टाइम हाई के आसपास है, तो आप समझ सकते हो ऑल टाइम हाई के आसपास है, तो यहाँ से ये थोड़ा रिजेक्शन ले सकता है। अब देख लेना आपके हिसाब से जो आपको जो सही लगे, लॉन्ग टर्म के हिसाब से तो ये तो काफ़ी अच्छा है। उसके बाद बात करते हैं Zomato के बारे में। तो अब यहाँ Zomato क्या कर रहा है, तो जो लोग घर पे देखते हैं तो वो लोग ऑब्वियसली घर से खाना ऑर्डर करेंगे, क्योंकि जाएगा तो नहीं, क्योंकि आप समझो लोग क्यों ऑर्डर कर रहे हैं, मैच देखते देखते खाने के लिए, एंजॉय करने के लिए। अब लोग मैच देखेंगे या वहाँ पे जा कर के खाना लेंगे, तो इसीलिए जो भी बीच में मान लो कुछ लगेगा, इनिंग्स मान लो बहुत इंटरेस्टिंग सा चल रहा है तो कुछ ऑर्डर हो गया, तो ये सब चीज़ें आप यहाँ पे मार्केट कैप इसका देख सकते हो।
Zomato का। तो हाँ मेरे हिसाब देखो यहाँ पे जोमेटो ही ऑब्वियसली है एंड जोमेटो एंड स्विगी है, तो जोमेटो ही ऑब्वियसली है जहाँ पे <clears throat> मतलब अच्छा ये होता है, बट प्रॉफिटेबल थोड़ा कम है, तो आप देख लेना। मतलब कंपनी बिजनेस अच्छा करती है बट थोड़ा प्रॉफिट में थोड़ा गड़बड़ कर देती है। जो भी है आपको पसंद है तो आप ऑब्वियसली जा सकते हो, बट मेरे हिसाब से ये न्यूट्रल ही है और आप नो भी कह सकते हो। इसके बाद पीने की बात हो रही है तो थोड़ा और पीने के लेवल को इंक्रीज़ किया जाए तो यहाँ पे <clears throat> आप नाम से शायद समझ सकते हो, अब नाम से या फिर मैंने जो बोला उसे समझ सकते हो। तो गलत काम है बट गलत चीज़ें आप लोगों का एंजॉयमेंट है तो कुछ कह भी नहीं सकते, ठीक है जो है। तो यहाँ पे ये एक बात हो गई, तो इसमें भी आप जा सकते हो। मैं इसमें न्यूट्रल रहूँगा, ना हाँ कहूँगा ना ना कहूँगा। इसका मार्केट कैप भी आप यहाँ पे देख लो, अच्छा खासा मार्केट कैप है, फिफ्टी फाइव थाउजेंड का है। देन यहाँ पे इसके आगे बढ़ते हैं, ये भी वही है, सेम ही है, थोड़ा बस इधर उधर बस। उसके बाद यहाँ पे आप इसका भी देख सकते हो थर्टी सेवन है, तो अच्छी कंपनीज है बट ठीक है मैं इसमें न्यूट्रल हूँ इसमें भी। बट मैं इसमें थोड़ा सा आप कह सकते हो लॉन्ग टर्म में मैं इसे येस कहूँगा, लॉन्ग टर्म में मैं इसे येस कहूँगा। रीज़न अब आप इसका मार्केट कैप जैसे थोड़ा छोटा कंपनी है, small cap to mid cap आप इसे कह सकते हो, मिड कैप ही आप कह लो या स्मॉल कैप कह लो, जो कहना है। बट यहाँ पे हाँ रिस्की है बट लॉन्ग टर्म के लिए मेरे हिसाब से ये अच्छी कंपनी है। अब बस गाइज यही था, मैंने आपको दिखा दिया टाटा, देन पेटीएम, देन यहाँ पे CEAT, then R I L, then Bharti Airtel, then यहाँ पे ये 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 आगे आप और देख सकते हो वेस्ट लाइफ, देन ये सब, और लास्ट में रेडियो खैतान, Radico khaitan. तो बस गाइज यही था। अब अगर आपको गाइज इनमें से कुछ भी मतलब स्टडी करने के लिए आपको मैंने सिर्फ बताया है, आपको बिल्कुल भी ऐसा नहीं कर रहा हूँ कि मंडे को मार्केट ओपन होगा इन सभी के पाँच पाँच शेयर्स मेरे अकाउंट में, ऐसे करके मैं नहीं कह रहा हूँ। मैं कह रहा हूँ कि आप थोड़ा सा रिसर्च करो, थोड़ा सा देखो, समझो कि एक्चुअली यहाँ पे जो है सच में कोई बिजनेस होने वाला है, क्या कंपनी यहाँ से प्रॉफिट निकाल सकती है, क्या कंपनी के सेल्स किसमें ज़्यादा होंगे, कौन किसमें मैं ज़्यादा प्रॉफिटेबल रहूँगा, कौन सा मेरे लिए अच्छा होगा रिस्क एपिटाइट के हिसाब से। तो इन सब के हिसाब से देखो, कोई रिकमेंडेशन नहीं है, कुछ टिप नहीं है, मैंने लास्ट में आपको ये सिंपल सा बता दिया। यही था आज का वीडियो गाइज। सब्सक्राइब कर लो चैनल को क्योंकि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट वीडियोस आ सकती हैं। मंडे से अगर कोई न्यूज़ आएगा बीच में तो वो भी कवर होगा, मंडे से जो न्यूज़ आएंगे वो सारे कवर होंगे। तो और आप आगे अगर आपको और कोई न्यूज़ देखना है तो आप चैनल पे सीधे चले जाओ और चैनल पे जा करके आपको पूरा मिल जाएगा, आप एक एक करके लगातार देखते रहो, आपको सारे न्यूज़ पता चल जाएंगे। तो बस गाइज यही था आज का वीडियो। मिलता है किसी और वीडियो में किसी नए इंटरेस्टिंग न्यूज़ के साथ या फिर किसी इस तरह के वीडियो के साथ, और ब्रेकिंग न्यूज़ आएगा तो ऑब्वियसली ब्रेकिंग न्यूज़ के साथ। तब तक के लिए जय हिंद एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग।